नमस्कार, मैं Prashant Mavani आप सभी का Curiously Education में बहुत बहुत हार्दिक रूप से स्वागत करता हूं। आज 21 April 2022 है और फाइनेंशियल न्यूज़ की बात करें तो हमारे टेबल पर हैं चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। क्रूड ऑयल की प्राइस फ्लक्चुएट क्यों हो रही है, पीएलआई स्कीम को लेकर कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हम देखने वाले हैं, बहुत सारे इंटरेस्टिंग दूसरे फैक्ट्स भी यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Then we have EPFO के साथ जुड़ा हुआ एक टॉपिक है और रुपी की जो वैल्यू है उसका कॉन्सेप्ट हम आज समझने वाले हैं। प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, नाम से ही पता चल जाता है कि अगर आप हमारे देश में प्रोडक्शन को इंक्रीज करेंगे तो सरकार आपको इंसेंटिव देगी, यानी कि आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट दिया जाएगा। तो ये जो पीएलआई है उसको हमने कई बार डिस्कस किया है। नए स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही क्विकली मैं बता दूं कि ये मैन्युफैक्चरिंग के साथ जुड़ी हुई स्कीम है। सरकार चाहती है कि कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिसमें हमारे देश के जो प्रोड्यूसर्स हैं वो उन कुछ प्रोडक्ट्स को ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूस करें, और सिर्फ हमारे देश का नहीं, फॉरेन के प्रोड्यूसर्स भी भारत में अपनी फैक्ट्री सेटअप कर सकते हैं, और अगर वो करते हैं और एक लिमिट से ज़्यादा वो प्रोडक्शन करते हैं तो सरकार उनको एक प्रकार का बेनिफिट प्रोवाइड करने के लिए तैयार है। अब लेटेस्ट आंकड़ा जो आ रहा है वो ये है कि 14 ऐसे सेक्टर्स हैं जिसमें 2.34 लाख करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट का कमिटमेंट इसने अट्रैक्ट किया है। अभी इन्वेस्टमेंट हो नहीं गया है, अभी कमिटमेंट जो है वो इतने का आया है 2.34 lakh crore rupees across 14 sectors, which is not bad at all. In fact it is very very good. और दोस्तों आने वाले अगर पाँच सालों की हम बात करें तो 28.15 लाख करोड़ रुपीस जितना आउटपुट, एडिशनल आउटपुट जो है वो पीएलआई स्कीम के माध्यम से जनरेट होगा। 28.15 lakh crore rupees which is outstanding. आने वाले पाँच सालों की बात है और आने वाले पाँच सालों में six point four five million new jobs, यानी कि 65 लाख आप पकड़ लीजिए, राइट, 65 लाख जितनी जॉब्स जो हैं वो आने वाले पाँच सालों में जनरेट होगी। तो आप हर साल पकड़ लीजिए कुछ 12 लाख जितनी जॉब्स जो हैं वो एक साल में क्रिएट होगी, तो हर महीने कितनी एक लाख जॉब जो है वो ये जनरेट करेगा, इजंट it? क्योंकि पाँच सालों के अंदर it will produce somewhere around 65 lakh jobs. रही बात ये 2.34 लाख करोड़ की, तो सबसे ज़्यादा जो इंटरेस्ट जिस क्षेत्रों में हमें देखने को मिला है तो एक तो है ऑफ कोर्स ऑटोमोबाइल, ऑटोमोबाइल यानी कि cars and motorcycles etcetera, right, vehicles basically, और auto component, spare parts etcetera. फिर जो बैटरीज हैं, बैटरीज में भी I would say advanced chemistry अब ये सारे शब्द भी हमें पता होने चाहिए सर, क्योंकि इन बैटरीज पर बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। एडवांस केमिस्ट्री सेल बैटरीज और स्पेशलिटी स्टील हैं, एंड ऑफ कोर्स जो सोलर पैनल हैं इसमें भी पर्टिकुलरली हाई एफिशिएंसी वाली जो सोलर पैनल हैं, तो ऐसे कुछ क्षेत्र हैं जिसने सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट अट्रैक्ट किया। इंटरेस्ट यानी कि लोगों की रुचि इसमें है, लोग जो हैं वो इसमें इन्वेस्टर्स जो हैं वो इस क्षेत्र में ज़्यादा अपने पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं और होपफुली आने वाले समय में ये सिर्फ इंटरेस्ट नहीं रहेगा, ये रियलिटी भी बन जाएगी होपफुली। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट मुझे मिला और ये फैक्ट आपको याद रखना है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है ना हमारे देश का, वो हमारी ग्रॉस वैल्यू एडेड में कितना कंट्रीब्यूट करता है जीवीए में? 18%, राइट, 18%। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि हमारा जो जीवीए है तो उसका 18% मैन्युफैक्चरिंग से आता है और मैन्युफैक्चरिंग जो है वो हमारे देश की कितनी जॉब्स कवर करता है, तो 24% हमारी जो टोटल पॉपुलेशन की बात नहीं है, हमारी जो वर्कफोर्स है, जितने लोग वर्किंग एज में हैं तो उसमें से 24% लोग जो हैं वो मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में काम करते हैं। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। ये फैक्ट आप मेंस में, डिस्कशन में, और ये फैक्ट अगर आपको पता है मीन्स इस्तेमाल कर सकते हैं, और ये फैक्ट अगर आपको पता है तो फिर आप मैन्युफैक्चरिंग के इंपॉर्टेंस को भी समझ जाएंगे कि अगर इतने लोगों को यहाँ पर जॉब मिल रही है, अब इसी जॉब, यही सारी जॉब्स जो हैं उसमें सैलरीज अगर इंक्रीज हो, बेनिफिट्स इंक्रीज हो, तो ये अच्छी जॉब्स बन सकती है और अच्छी बन सकती है, इज़न्ट it? रही बात एक इन्फोग्राफिक की, तो देखिए बिग टिकट इन्वेस्टमेंट कमिटमेंट्स, जैसे मैंने आपको बताया कि ऑटो ऑटो कंपोनेंट्स में 45,000 crore rupees, solar, renewable energy, advanced chemistry cells, battery, speciality steel, textile apparel, mobile and electronic, food processing के अलग अलग आंकड़े आपकी स्क्रीन पर हैं। और सरकार ने इस चीज़ को लेकर, इस पीएलआई को लेकर 1.97 लाख करोड़ रुपीस ये 14 सेक्टर्स के लिए अलग से रखे हैं, इसका आउटले किया है। अलग से ऐसे एक साथ सरकार अलग से नहीं रख देती, लेकिन हर साल का एक टोटल ब्रेक डाउन किया जाता है कि टोटल कितने, तो क्या 1.97 लाख, और कितने सालों के लिए, तो let's say 5 सालों के लिए। तो फिर सरकार क्या करेगी कि हर साल का जो भी पैसा है वो फिर जब भी देना है उस टाइम पर इसको मैनेज कर लेगी। This is how it works. एक साथ इतने पैसे ब्लॉक करने का कोई फ़ायदा नहीं रहता है। एक स्केल नाम की चीज़ भी है। What is scale? तो स्केल का फुल फॉर्म है steering committee for advancing local value add and export, इसको कहते हैं स्केल। और ये ministry of commerce and industry के तहत इसको बनाया गया है। तो अगर आपको ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि ये जो स्केल है, steering committee for advancing local value add and exports, ये किस मिनिस्ट्री के तहत काम करता है, और आपको ऑप्शंस दिए जाएंगे हैवी इंडस्ट्री और you know इस प्रकार के renewable energy industry and confuse करने के लिए इस प्रकार के नाम दिए जाएंगे। ऑफ कोर्स राइट आंसर तो होगा ही ministry of commerce and industry. तो आपको ये याद रखना है कि स्केल जो है वो ministry of commerce and industry के तहत काम करता है। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट और it works with of course DPIIT as well, Department for Promotion of Industry and Internal Trade. तो ये था आज का one of the most important topic. आगे बढ़े उससे पहले do check out my motivational podcast Curiously Forever. ये सभी बड़े पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल हैं। सोशल सिक्योरिटी कवर की बात करें तो गवर्नमेंट एक प्लान क्रिएट कर रही है और प्लान में यह है कि जो सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं ना उनको भी एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन की स्कीम के तहत या फिर उसमें एनरोल किया जाए। And of course it is for what, retirement money, isn't it? एक प्रकार का आपका रिटायरमेंट पेंशन आपको मिलेगा। आप अभी से कुछ कंट्रीब्यूट करेंगे और जब आप रिटायर होंगे then you will get something back from the government. By contributing 10% of their income to the provident fund uh, body every month के जो सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं वो अपनी जो इनकम है तो उसका 10% हर महीने प्रोविडेंट फंड में इन्वेस्ट करें और एक समय के बाद उनको वापस पैसे मिलेंगे। और अगर ये स्कीम जो है उसको इम्प्लीमेंट की जाए, मीन्स अभी सरकार इसके बारे में सोच रही है, राइट, तो 15 मिलियन सेल्फ एम्प्लॉयड लोग जो हैं उनको इसका फ़ायदा मिलेगा। What is 15 million? 15 million यानी कि we are talking about 1 crore 50 lakh, right, 1 crore 50 lakh लोगों को इसका फ़ायदा होगा। गवर्नमेंट शायद एक नई स्कीम बना सकती है या फिर जो ईपीओ की एग्जिस्टिंग स्कीम है उसमें कुछ चेंजेस करके इसमें एडिशन किया जा सकता है, लेकिन we have to wait and watch. ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ होती है, it's about social security. Rupee, commerce and industry minister Piyush Goyal साहब ने यह कहा है कि रुपी को डी वैल्यू करना या फिर रुपी को और ज़्यादा कमज़ोर बनाना जो है वो भारत के हित में नहीं है। ये भारत के ग्रोथ को अफेक्ट कर सकता है, ये हमारी कॉम्पिटिटिवनेस जो है उसको बिगाड़ सकता है। उन्होंने कहा कि अगर रुपी की वैल्यू जो है वो कम होती है तो कॉस्ट ऑफ इंपोर्ट्स जो है वो काफ़ी बढ़ जाते हैं। अब इसको समझ लेते हैं कैसे। देखिए, लेट्स से कि हम ऑयल जो है ना, ऑयल ऑयल को हम इंपोर्ट करते हैं। अब लेट्स से कि एक रुपी की कीमत जो है वो let's say hundred rupees is equal to one dollar. ये समझने के लिए मैं राउंड फिगर ले रहा हूँ, right, one hundred rupees is equal to one dollar let's say, right, इसको पकड़ कर चलते हैं समझने के लिए। अब अगर हम एक लीटर ऑयल मंगवाएं, एक लीटर मान लीजिए, और उसकी कीमत है वन डॉलर, तो मुझे कितने रुपए देने पड़ेंगे? सौ रुपये, राइट। सौ रुपये में मुझे एक डॉलर, एक लीटर ऑयल मिलेगा। अब मान लेते हैं कि ये जो रुपी की वैल्यू है ना वो थोड़ी और ज़्यादा वीक हुई, इंटरनेशनल मार्केट में एक लीटर ऑयल की कीमत जो है वो वन डॉलर है और वन डॉलर के मुकाबले रुपी जो है उसकी वैल्यू हो गई hundred and ten, let's say rupee गिर गया, थोड़ा और ज़्यादा कमज़ोर हुआ। तो अब उसी एक लीटर ऑयल को मंगवाने के लिए मुझे कितने रुपए देने पड़ेंगे? पहले मुझे सौ रुपये, क्योंकि वैल्यू कम हो गई तो फिर मुझे एक सौ दस रुपये देने पड़ेंगे। तो हुआ क्या, इंपोर्ट जो है वो थोड़ा एक्सपेंसिव हो गया। This is how it works. ये बहुत ही ईजी एग्जांपल था, इज़न्ट इट? तो इंपोर्ट जब इंक्रीज होगा तो क्या होगा, हमारा इन्फ्लेशन भी, क्योंकि फ्यूल हम सबसे ज़्यादा मंगवाते हैं तो इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा, कॉस्ट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो ज़्यादा हो जाएगा और हमारी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो उसकी कॉम्पिटिटिवनेस चली जाएगी। The reason is क्योंकि आज भी हमारी जो इकोनॉमी है ना उसको हम कहते हैं इंपोर्ट लेड इकोनॉमी। जब हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं, तो हम कहते हैं हमारी इंपोर्ट लेड इकोनॉमी है। What is the meaning of import led economy? इसका मतलब यह है कि हम चीज़ों को एक्सपोर्ट करने के लिए बहुत सारा रॉ मटेरियल या फिर आप इसको इनपुट भी कह सकते हैं, तो ये बहुत सारे इनपुट और रॉ मटेरियल जो है ना वो हम इंपोर्ट करते हैं, फिर उनका इस्तेमाल यहाँ पर कई बार फिनिश्ड प्रोडक्ट होते हैं, कई बार रॉ मटेरियल मंगवाते हैं, तो ये अलग अलग चीज़ें हम यहाँ पर मंगवाते हैं, असेंबल करते हैं या फिर उसमें कुछ प्रोसेस करके फाइनल प्रोडक्ट बनाकर फिर उसको एक्सपोर्ट करते हैं। तो जब आपका इनपुट और रॉ मटेरियल एक्सपेंसिव हो जाएगा तो फाइनल आपका प्रोडक्ट जो है वो क्या हो गया कि वो थोड़ा और ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा। और ये सारी चीज़ें क्यों? क्योंकि रुपी की वैल्यू कम हो रही है, इसलिए इम्पोर्ट एक्सपेंसिव हो गया, तो आपका इनपुट भी एक्सपेंसिव हो गया। तो ये हमारे लिए अच्छी बात नहीं है। तो यही बात वो हमें समझा रहे हैं और इसी बात पर हमें ये इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया, isn't it? Crude oil prices की बात करें तो ऑयल की प्राइस जो है वो काफ़ी फ्लक्चुएट हो रही हैं और यूएस क्रूड इन्वेंटरीज जो हैं उसमें भी एक शार्प ड्रॉप हमें देखने को मिला। इन्वेंटरीज यानी कि एक प्रकार से आप समझ लीजिए स्टॉक में। अब बहुत सारे जो ट्रेडर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, वो वेट एंड वॉच कर रहे हैं कि रशिया का जो ऑयल है उस पर यूएसए और यूके बैन लगाएंगे नहीं लगाएंगे, लगाएंगे तो इसकी इम्पैक्ट क्या होगी। और ऑफ कोर्स अगर हम मान के चले कि वो मीन्स उसके ऊपर सैंक्शंस लगाएं तो होगा ये कि देखिए आज भी यूरोप जो है वो एक बहुत बड़ी क्वांटिटी में ऑयल जो है वो रशिया से ख़रीदता है। तो जस्ट इमेजिन कि अगर रशिया पर दुनिया के सैंक्शंस लग जाए और उनकी उनका ऑयल ख़रीदना दुनिया बंद कर दे, तो होगा ये कि एक रशिया जितना क्वांटिटी मार्केट में सेंड करता था वो मार्केट तक नहीं पहुंच पाएगा, तो मार्केट के पास लिमिटेड स्टॉक रहेगा और ज़्यादा ऑयल की डिमांड है या फिर ऑयल के जो भी यूजर्स हैं अलग अलग देश, तो उनको तो ऑयल चाहिए, तो क्वांटिटी कम होगी तो क्या होगा, प्राइस ज़्यादा बढ़ेगी, और प्राइस बढ़ेगी तो फिर डायरेक्टली उसकी इम्पैक्ट ग्रोथ पर आएगी। और आपको याद है कि अभी आईएमएफ का आंकड़ा हम देख रहे थे कि आईएमएफ ने ग्रोथ फोरकास्ट जो है उसको डाउनग्रेड किया है, ग्लोबल ग्रोथ को डाउनग्रेड किया है because of this various different reasons जिनको हमने डिस्कस किया था, तो I am not going into it. और यूएस फेडरल रिजर्व जो है उनकी भी एक हॉकिश कमेंट आई है, हॉकिश यानी कि यू वुड से कि थोड़ी एग्रेसिव कमेंट जो है वो आई है ग्रोथ को लेकर, इंटरेस्ट रेट को लेकर and things like that. But this are the things that we have already discussed about, means हमने इससे पहले इस इस पर चर्चा जो है वो कर ली है, तो उसकी डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ, सिर्फ इशारे के तौर पर आपको याद दिला रहा हूँ कि आईएमएफ ने क्या किया ग्रोथ के बारे में और क्यों यह डिसीजन आईएमएफ ने लिया। So that's everything in today's discussion, dear friends. Uh, thank you very much for watching this video, and please make sure कि आप इस वीडियो को uh, दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें। uh, आप, आपका, आपकी टेलीग्राम की चैनल है या फिर टेलीग्राम यूज़ करें तो उसमें शेयर कीजिए, व्हाट्सएप स्टेटस पर रख सकते हैं। आप में से एक स्टूडेंट ने कल कमेंट करके लिखा था कि अब से वो व्हाट्सएप स्टेटस पर ये जो वीडियो है उसको डालने वाले हैं, तो if possible please uh, do share the screenshot, uh, right? I would like to, I will share it in community section of my YouTube channel, just दिखाने के लिए। And you know other students, you can also do this thing. आप भी अगर स्क्रीनशॉट मुझे शेयर करेंगे तो मैं इसको शेयर कर दूंगा कि many students are sharing it. And of course sharing से क्या होगा, we have already talked about कि ये सीरीज जो है वो एक्सपांड होगी। So thank you very much for your love and support. I will see you soon. Till then enjoy your studies. God bless you all. जय हिंद।